नमस्कार दोस्तों, इनकी एज 37.6 मंथ की है। अभी हाथ में देखते हैं क्या क्या उतार चढ़ाव इनके हाथ में दिख रहे हैं। जब किसी व्यक्ति के हाथ में ऐसी सीधी रेखा बने तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा समझदार होता है और जीवन में जो अपॉर्चुनिटी आती है उसे ग्रैब करके आगे बढ़ता है। यहाँ पर चौड़ाई कम है, यहाँ पर चौड़ाई ज़्यादा है। ऐसे लोग या तो जॉब करते या पार्टनरशिप में काम करते हैं। ये पाम स्क्वेरिश भी है और रेक्टेंगल भी है, तो मेहनती भी होंगे और सेल्स और मार्केटिंग में भी एक्सपर्ट होते हैं ऐसे लोग। अंगूठा फर्स्ट फैलेंज नुकीला कम है तो इधर उधर ध्यान भटकता है। सेकंड फैलेंज काफ़ी अच्छा है, लॉजिक के साथ तथ्यों के साथ अपनी बात रख पाते होंगे और मांसल भी है तो अपने हितों की रक्षा करने वाला व्यक्ति भी होता है। उंगलियां बहुत छोटी है तो हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या ज़्यादा रहती है और फास्ट निर्णय लेते हैं और लगभग दोनों उंगलियां सेम ही हैं। ये उंगली अगर फर्स्ट फैलेंज तक पहुंच रही होगी तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट, ये सारी वस्तुओं में व्यक्ति एक्सपर्ट होता है। और अगर नहीं पहुंच रही होगी तो थोड़ी सी नहीं पहुंच रही है तो हल्के से कमज़ोर होंगे, पर मुझे नहीं लगता ये पहुंच रही है, ऐसा लग रहा है। अब इनके इंक लगे हुए पाम पर चलते हैं। बहुत सिंपल पाम है, ज़्यादा लाइनें नहीं है। बुध पर्वत पर एक आध खड़ी लाइन और यहाँ पर एपेक्स साइन बनी हुई है। इस तरह की साइन बनती है तो व्यक्ति कहीं ना कहीं बिजनेस माइंडेड होता ही है और ये बिजनेस कर ही रहे। और बुध पर्वत बहुत ज़्यादा तो अच्छा नहीं बोलूँगा और बहुत ज़्यादा ख़राब भी नहीं है, मध्यम टाइप का है, तो मध्यम सुंदरता व्यक्ति को मिलती है। अब इस हाथ में देखिए एक साधारण सी साइन है एकदम, जो इस फोटोग्राफ में भी लग रही है। ये देखिए, ये इतनी सी, इतना छोटा कर्सर भी नहीं चलेगा, मैं यहाँ से लेकर यहाँ तक बताता हूँ। अब इसकी साइज देखिए कितनी छोटी है, दो एम एम या ढाई एम एम की फिश साइन है। यही अगर बड़ी होती तो चार चांद लग जाते थे। इनके क्लोजअप में भी इतनी लग रही है, कितनी छोटी साइन है। मैं इसको एनलार्ज करता हूँ, ये देखिए स्पष्टता से दिखेगी आपको। और एक यहाँ पर छोटी सी बनी हुई है। अब इसको भी अगर मैं करूँ तो ये तो डेढ़ एम एम की है, पर ये इतनी भी कई लोगों के हाथों में होती है। ये साइन बहुत कॉमन साइन है, केवल निकालने आनी चाहिए, बहुत कॉमन साइन है।
चैनल शुरू करने के पहले मैं भी इसको स्पेशल साइन समझता था, पर जैसे जैसे लोग कारवा बढ़ता गया, मेरे मन में आज यही भाव है, ये कॉमन साइन है, कई लोगों के हाथ में होती है। अब इनके पर उसकी साइज के ऊपर उस पर निर्भर करता है, और फिर धन रेखा, उसकी राहु रेखा है, उन पर भी निर्भर करता है। ये देखिए यहाँ पर भी दिख रही है, इसकी साइज बहुत ज़्यादा छोटी है, एक यहाँ पर भी छोटी हो सकती है। अब चलते इनके शनि पर्वत पर कंटिन्यू चलने वाली फेट लाइन है। फेट लाइन पर आऊँगा तब इस पर स्पष्टता से बात करेंगे। और एक अर्ध शुक्र वलय भी बन रहा है। ऐसे लोगों को मूड स्विंग का प्रॉब्लम होता है, सुबह अलग मूड, शाम को अलग, दोपहर को अलग, रात को अलग, ये प्रॉब्लम व्यक्ति को होता है। और ये भी शुभ साइन है, पर इससे ज़्यादा शुभ साइन इनके हाथ में है और बहुत छोटी है और कंटिन्यू फेट लाइन है, तो बुढ़ापे तक इनकम आती रहेगी। यहाँ पर स्ट्रेच हो गया गुरु पर्वत पर, गुरु पर्वत में कोई कमी नहीं है क्योंकि मैंने पूरे हाथ का फोटो भी देखा है, बाकी के फोटो भी देखे हैं। एक लाइन चल रही है, ये पामिस्ट्री एस्ट्रोलॉजी इस तरह की मिस्ट्री साइंस में ध्यान जाता है व्यक्ति का। एक और पैरेलल थोड़ी सी चल रही है, तो मल्टीपल इनकम देती है पामिस्ट्री एस्ट्रोलॉजी, इस तरह के मिस्ट्री साइंस में ध्यान जाता है, प्लस सेवा भावी और धार्मिकता, ये चार चीज़ें देती है। और जुपिटर माउंट मैं बहुत ज़्यादा बड़ा भी नहीं कहूँगा और जो बहुत ज़्यादा छोटा भी नहीं कहूँगा, जैसा चाहिए वैसा व्यवस्थित है। मंगल बहुत ज़्यादा अच्छा है, ये कोई ना कोई स्पोर्ट्स के जरूर जानकार होंगे, हंड्रेड परसेंट। शारीरिक ऊर्जा बहुत अच्छी होती है ऐसे लोगों की। इसके पहले का वीडियो भी स्पोर्ट्स पर्सन का था, पर ये स्पोर्ट्स पर्सन किसी ज़माने में होंगे, कोई ना कोई स्पोर्ट्स के, एक आध स्पोर्ट्स के तो अच्छे जानकार होंगे, होंगे और होंगे।
बाहरी मंगल उससे भी ज़्यादा अच्छा है। जब इस तरह का बाहरी मंगल हो तो व्यक्ति हिम्मती होता है, जब किसी से मिलता है तो एनर्जी के साथ मिलता है, सामने वाला कंफर्टेबल फील करता है। चंद्र पर्वत मध्यम है, चौड़ाई लिए हुए है पर उभार नहीं है, तो मध्यम टाइप का है, मध्यम फल देता है व्यक्ति को। यहाँ पर देखिए एक मनी ट्रायंगल तो नहीं बन रहा, पर इनके हाथ में ग्रेटर ट्रायंगल जरूर बन रहा है। तो बुढ़ापे तक इतनी तो संपत्ति जमा कर लेंगे कि खाते पीते आराम से रह सके। शुक्र पर्वत में भी कोई कमी नहीं है, एक लग्जरी लाइन है और शुक्र पर्वत भी व्यवस्थित है, बहुत ज़्यादा उभार भी नहीं, बहुत ज़्यादा दबा हुआ भी नहीं। तो अच्छे कपड़े पहनना, अच्छी तरह रहना, व्यवस्थित रहना, इस तरह की मानसिकता इनकी रहती है। हृदय रेखा में जब दो फोर्क बनते हैं तो अपनी बातों को बहुत अच्छी तरह से समझा पाते हैं ये लोग। हृदय रेखा पूरी जुपिटर से निकलती है, तो ऐसे लोग बहुत भरोसे लायक होते हैं। किसी को सौ रुपया भी बाकी होगा तो सामने से देकर आएंगे, इतने भरोसे लायक होते हैं। हाँ, एक्सपेक्टेशन ज़्यादा होती है, सिस्टम से चलने वाले लोग होते हैं। ये इनका सबसे बड़ा प्लस पॉइंट होता है और हाथ के नीचे के लोगों से अच्छा काम ले पाते हैं। और हृदय रेखा थोड़ी सी डार्क है, तो जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी थोड़ा सा झंझटों भरा जीवन रहेगा। आपाधापी, झंझटों तो नहीं कहेंगे, कामकाज का बोझ रहता है। और ये लाइनें माँ बाप की सेवा करने वालों के हाथ में रहती है। अब माइंड लाइन पर देखिए, यहाँ से शुरुआत हो रही है तो महत्वाकांक्षा तो दिखाती है, पर साथ में देखिए ये माइंड लाइन यहाँ पर थोड़ा सा उभार में है, तो प्रेशर वाला जीवन रहता है। पैरेलल लाइन चल रही है और थोड़ी सी ऊपर की तरफ भी चल रही है, तो यहाँ पर प्रेशर वाला जीवन रहता है। और यहाँ पर ये लाइन टूट भी रही है। लगभग छत्तीस सैंतीस के आसपास कोई ऐसी घटना घटी होगी, एक आध साल प्लस माइनस, कि जो इनको दिमागी रूप से विचलित किया होगा। और उसके बाद दूसरी माइंड लाइन चल रही है और यहाँ से व्यक्ति जीवन के प्रति सीरियस भी बनता है। और जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी टेंस कम होगा और थोड़े से धार्मिक भी बनते जाएंगे और इमेजिनेशन पावर हल्का सा बढ़ेगा, थोड़े से सपने आने चालू हो जाएंगे। पर इस टूट के बाद व्यक्ति अपने जीवन के प्रति सीरियस बन जाता है, उसके पहले इतना सीरियस नहीं होता। और ये देखिए, इसके पहले का जीवन फुल दबाव में निकला होगा, अब धीरे धीरे इनका दबाव हल्का होता जाएगा।
यानी न के बराबर हो जाएगा। अब जीवन रेखा पर भी बहुत ज़्यादा कट तो नहीं है, एक मुझे 25 के आसपास ऑफशूट दिखा, तो कोई ना कोई बेनिफिट इनको मिली होगी। ये 27 में शादी कराई इस लाइन ने। एक यहाँ पर नियर एंड डियरर की डेथ दिख रही है 35 के आसपास। 38 में ये एक राहु रेखा है जो कोई ना कोई इनको नुकसान देगी, और मनी ट्रायंगल नहीं है तो छोटी सी भी राहु रेखा डिस्टर्ब करती है ऐसे लोगों को। फिर उसके बाद एक छोटी सी राहु रेखा यहाँ पर भी दिख रही है, ये दो ढाई साल के अंदर, यानी लगभग साढ़े सैंतीस, सॉरी थर्टी एट, फोर्टी या फोर्टी वन के आसपास ये राहु रेखा काटेगी। और 42 के आसपास बहुत बड़ा ऑफशूट है और ये ट्रायंगल भी बन रहा है, तो ये इनको कोई ना कोई बड़ी प्रॉपर्टी दिलवाएगा, काफ़ी अच्छी प्रॉपर्टी इनके हाथ में आएगी। और इनकी चाहत भी है कि अच्छा घर हो, तो यहाँ पर ये पूरा होता हुआ सपना दिख रहा है 42 के आसपास। उसके बाद भी एक ऑफशूट है, ये लगभग 44 के आसपास है और एक छोटी सी राहु रेखा भी है। उसके बाद भी ऑफशूट है 48। यहाँ इनकी जीवन की गाड़ी बहुत रफ्तार से चलती हुई दिखेगी इनको। 40 के आसपास से इनकी गाड़ी दौड़ती हुई नजर आएगी इनको। और उसके बाद भी एक ऑफशूट है 50 के आसपास और एक छोटी सी राहु रेखा भी है और 51 के आसपास ऑफशूट है, उसके बाद भी ऑफशूट है। तो ये इनको काफ़ी ऊंचाइयों पर लेकर जाएंगे, इनके सारे सपने यहाँ पूरे होते हुए दिखेंगे इनको। और एक ऑफशूट 8 साल के बाद और है 58 के आसपास। और ना कोई ज़्यादा राहु रेखा है तो कोई टेंस लेने की ज़रूरत नहीं है। अब इनकी धन रेखा पर देखें तो एक कट यहाँ लगा 34 के आसपास और यहाँ पर कोई ना कोई रुकावट आई होगी क्योंकि उसके बाद ये धन रेखा स्टॉप हो रही है और यहाँ से दूसरी धन रेखा चली रही है और उस पर भी 34 के आसपास कट था। अब यहाँ पर 2-3 कट लग रहे हैं, एक कट 46 के आसपास है, 47 के आसपास, एक 49 के आसपास है, ये इन्वेस्टमेंट भी हो सकता है, और एक 53 के आसपास है। या तो लॉस देंगे या इन्वेस्टमेंट कराएंगे। 99% इन्वेस्टमेंट है और ये लॉस देंगे और उसके पहले इन्वेस्टमेंट भी है।
46 के आसपास, और ये नुकसान देगी, ये भी नुकसान देगी, और ये इन्वेस्टमेंट कराएगी या लॉस देगी, और ये पैरेलल इनकम के सोर्स बने ही रहेंगे इनके पास, अलग अलग समय पर अलग अलग इनकम के सोर्स बने रहेंगे और अप टू बुढ़ापे तक। अब इस तरह की धन रेखा दो चीज़ें इंडिकेट करती है, किसी और के प्रोडक्ट को बेचना या विदेश से धन प्राप्ति का। और यहाँ पर भी या तो इन्वेस्टमेंट होगा, ये 99% इन्वेस्टमेंट की लाइन है, क्योंकि यहाँ पर ये देखिए 42 में बहुत बड़ा ऑफशूट है, तो ये इन्वेस्टमेंट ही होगा, इसी पीरियड के आसपास है, 41 42 के आसपास। और ये लाइनें सीधी चल चल कर अप टू बुढ़ापे तक किसी न किसी रूप से इनकम के सोर्स बने रहेंगे। अब इनकी धन रेखा चाहिए वैसी अच्छी नहीं है, जो स्ट्रांग होनी चाहिए वैसी नहीं है। ये देखिए यहाँ पर भी कोई इतनी दमदार नहीं है। इसके बाद 38 के बाद ये एक नया व्यवसाय और कोई मिलेगा इनको, या यहाँ से ग्रोथ मिलनी चालू हो जाएगी इनको 38 के आसपास से, और ये अप टू एंड तक जा रही है। ये किसी और के प्रोडक्ट को बेचना या सेवा देना और इस तरह का कार्य इन्होंने चालू भी कर दिया है, पर ये 38 के आसपास से ये ग्रोथ करनी धीरे धीरे चालू होगी, पर इतनी दमदार नहीं है और ख़राब भी नहीं है। तो अपनी जो एबिलिटी है उसका 50% ही इनको हाथ में आएगा, पर दूसरी दूसरी कई माध्यमों से इनके पास अलग अलग समय पर पैसा आते रहेगा। अप टू बुढ़ापे तक किसी न किसी तरह इनकम के सोर्स बने रहेंगे इनके पास। तो ज़्यादा टेंस लेने की ज़रूरत नहीं है और बहुत ज़्यादा हाइप क्रिएट करने की भी ज़रूरत नहीं। हाँ, ये जब आएगा समय, ये एक जादू वाला काम आपके जीवन में होने वाला है। ये इतना जमा करा देगा कि आप आराम से बुढ़ापा बहुत अच्छी तरह से निकाल पाओगे। जैसे हम पहले वीडियो गेम खेलते थे, उस समय नाइट्रोजन मिलता है तो हमें जीवतदान मिल जाता है, वैसे ही ये ऑफशूट हमारे जीवन में इस तरह का कार्य करवाती है। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे, और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।